हेलो स्टूडेंट्स, मैं फिर से आप लोगों का स्वागत करता हूँ Allen guide चैनल में। तो आज मैं आपको 11.2 चैप्टर का क्वेश्चन नंबर 9 से बताने वाला हूँ, क्योंकि पिछले वीडियो में आपने देखा होगा कि हमने 8 नंबर क्वेश्चन तक कंप्लीट कर लिया था। तो यहाँ पे 9 नंबर क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है देखिए, नीचे आ, वीर सिंह गांव के विद्यासागर प्राथमिक पाठशाला के 32 शिक्षक शिक्षकों की उम्र लिखित गई है, ठीक है, लिखी गई है। तो हमारा उम्र दिया हुआ है और और डाटा दिया, फ्रीक्वेंसी दिया है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, इसका आवृत्ति बहुभुज बनाना है। तो हम इसको क्या करेंगे, अंग्रेजी वाला भी एक बार क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। I have written the ages of the thirty two teachers of the primary school in the village Virsingha in a table given below. I represent the above given data graphically by histogram and histogram भी बनाना है और पॉलीगन भी बनाना है हमें इसका। तो चलिए इसके लिए हमें पहले बोर्ड पे चलना पड़ेगा, वहाँ पे हम इसको पहले फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल बना लेते हैं, उसके बाद हम इसको ग्राफ पेपर पे ड्रॉ करेंगे। तो चलिए चलते हैं। नौ नंबर क्वेश्चन में हम देखिए कैसे बनाएंगे, इसका टेबल कैसे बनाएंगे। तो नौ नंबर क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, जो डाटा दिया है, डाटा डाटा दिया है यहाँ पे 25 से 31। तो सबसे पहले लिख लेते हैं जो जो डाटा हमारे पास है अवेलेबल। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं क्लास दिया है, पहला क्लास होगा पहला वाला, जो कि हमारे यहाँ पे ली दिया है वर्ष उम्र, यानी कि यहाँ पे दिया है, ये आपका वो हो जाएगा उम्र, यानी कि एज इन ईयर, ईयर में दिया है एज, ठीक है। नेक्स्ट क्या दिया हुआ है यहाँ पे, शिक्षकों की संख्या यानी कि फ्रीक्वेंसी दिया हुआ है। तो हमें इसके लिए मिड पॉइंट निकालना होगा, सबसे पहले मिड पॉइंट मध्य मान निकालना होगा। फिर उसके बाद फ्रीक्वेंसी दिया हुआ है, फ्रीक्वेंसी लिख लेते हैं फ्रीक्वेंसी। फिर उसके बाद हमारा एक पॉइंट निकालना होगा, क्योंकि हमें इसमें आयत आयत का भी बनाना है, हिस्टोग्राम भी बनाना है और पॉइंट भी मार्क करना है। तो इसके लिए पॉइंट भी निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे आयत चित्र भी बनाना है, तो इसलिए इसको हम इसका डाटा तैयार करते हैं। तो डाटा तैयार करेंगे, देखिए कैसे। हमारा सबसे पहले जो जो डाटा दिया है वो एंट्री कर लेते हैं, लिख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहला दिया है 25 से 31, 25 से 31, लेकिन हमें एक जीरो भी, एक पहला एक पॉइंट जीरो भी चाहिए होगा, लेकिन चलिए उसके लिए बाद में काम करते हैं। पहले हमारा जो डाटा दिया है वो लिख लेते हैं, 31 से 37, फिर दिया है 37 से 43, फिर दिया है 43 से 49, 49 से 55 दिया हुआ है। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि कितने का डिफरेंस है दोनों में। तो यहाँ पे देखिए डिफरेंस दिया है 31 माइनस 25 कितना है, 6 का डिफरेंस है, छः डिवाइडेड बाई छः डिवाइडेड बाई टू नहीं प्लस इन दोनों को जोड़ेंगे, मिड पॉइंट निकाल रहे हैं ना, मैं इन दोनों का आगे का लिखने के लिए ऐसे कर रहा था, लेकिन यहाँ पे हम क्या करेंगे देखिए, मिड पॉइंट निकालने के लिए इन दोनों को जोड़ेंगे, जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा सिक्स और ये five, fifty six divide by two यानी कि दो दूनी दो दूनी का चार और दो अट्ठे सोलह, अट्ठाईस होगा, यानी कि इन दोनों का मिड पॉइंट है अट्ठाईस, इसका अट्ठाईस हो जाएगा। अब इन दोनों का निकालते हैं तो देखो इकतीस प्लस सैंतीस डिवाइड बाई टू यहाँ पे होगा सात एक आठ और तीन तीन छः डिवाइड बाई टू यहाँ पे थ्री और ये कितना हो गया फोर, तीन और ये सात एक आठ, इसका चौंतीस हो गया। अब देखिए नेक्स्ट क्या है हमारा, तो ये देखिए दोनों में क्या डिफरेंस है, छः का डिफरेंस हो रहा है, मैंने पहले भी देखा था छः का डिफरेंस है। तो हम इसमें अगर छः छः ऐड करते जाते हैं, अगर इतना लंबा करते जाएंगे तो हमारा सवाल बहुत लंबा हो जाएगा, वीडियो भी लंबी हो जाएगी। तो एग्जाम में आप शॉर्ट ट्रिक में यूज़ करेंगे तो यहाँ पे देखिए छः छः ऐड करने पे हमारा इसका मिड पॉइंट मिल जा रहा है। तो यहाँ पे चौंतीस में से छः जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे चालीस हो जाएगा, ये छियालीस हो जाएगा और यहाँ पे हमारा बावन हो जाएगा। लेकिन हम एक पॉइंट भी, हमें पॉइंट भी शो करना है तो इसलिए हमें एक जीरो भी चाहिए। तो जीरो के लिए हम क्या करते हैं और एक इसका आगे ले लेते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं फिफ्टी फाइव टू सिक्सटी वन एक पॉइंट ले लेते हैं, जिसका क्या हो जाएगा यहाँ पे बावन छः अंठावन माने फिफ्टी एट हो जाएगा। इसके पहले वाला पॉइंट क्या होगा देखिए यहाँ से उन्नीस छः पच्चीस, तो यहाँ पे नाइनटीन टू ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। ये अभी हमारा कितना पॉइंट हो जाएगा, छः माइनस कर देंगे तो यहाँ पे ट्वेंटी टू एक पॉइंट हो जाएगा। इसका फ्रीक्वेंसी कितना दिया, तो इसका फ्रीक्वेंसी तो दिया नहीं तो ये जीरो हो जाएगा, लास्ट वाला भी जीरो हो जाएगा। बीच का फ्रीक्वेंसी कितना कितना दिया है देखिए, इसका दिया है दस, इसका दिया है तेरह, इसका दिया है पाँच, इसका है तीन और इसका है एक। ठीक है, अब पॉइंट क्या हो जाएगा हमारा, पॉइंट देखिए हमारा एक्स एक्सिस मिड पॉइंट है, तो यहाँ पे ट्वेंटी टू कॉमा ज़ीरो, इसका हो जाएगा ट्वेंटी एट कॉमा टेन, इसका हो जाएगा थर्टी फोर कॉमा थर्टीन, इसका हो जाएगा फोर्टी कॉमा ज़ीरो फाइव, इसका हो जाएगा आपका फोर्टी सिक्स कॉमा ज़ीरो थ्री, इसका फिफ्टी टू कॉमा ज़ीरो वन और इसका होगा फिफ्टी एट कॉमा ज़ीरो। पेपर पे ग्राफ पेपर पे ड्रॉ करके देखते हैं। तो जो हमने टेबल बनाया है, जो हमने टेबल बनाया है उसको आप लोग सामने रख लीजिएगा। ठीक है, तो ये हमारा नौ नंबर क्वेश्चन है, तो यहाँ पे हम नौ नंबर लिख लेते हैं। चलिए यहाँ पे हम नौ नंबर नोट कर लेते हैं, नौ नंबर। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमको एक्स और वाई एक्सिस बनाना होगा। तो चलिए हम एक्स और वाई एक्सिस बना लेते हैं। ओके, यहाँ बना लेते हैं, चलिए इस जगह पे। ये हमारा लाइन छोड़ के छोड़िएगा नहीं कभी भी, मैं पहले भी बता चुका हूँ, फिर बता रहा हूँ आपको कि लाइन जितना ज़्यादा आपके अंदर में रहेगा उतना ही ज़्यादा अच्छा है। ये आपका दूसरा लाइन भी खींच लेते हैं, फिर दूसरा लाइन खींचेंगे। देखिए ये हमारा वाई एक्सिस खींच लिया, अब एक्स एक्सिस भी खींच लेते हैं। ये हमारा एक्स एक्सिस भी खींचा गया, तो ये हम यहाँ पे एरो दे देते हैं। ये हमारा एक्स एक्स हो गया और ये हमारा एक्स डैश हो गया, ये हमारा वाई हो जाएगा और ये हमारा वाई डैश हो जाएगा। ओके, तब देखिए थोड़ा सा टेढ़ा दिख रहा है मेरे हिसाब से, तो इसको सीधा कर लेते हैं थोड़ा, ठीक है, ओके। उसके बाद ये देखिए हमारा ओरिजिन हो जाता है, ये ओरिजिन है। अब हमारा पॉइंट जो है उसको पॉइंट को पॉइंटिंग करते हैं यहाँ पे नौ नंबर क्वेश्चन में। तो यहाँ पे हमारा क्या दिया है, आयत, आयत दिया है। तो हमारा सबसे पहला क्या है, देखिए हमको आयता, आयताकार आयत चित्र बनाना है। तो आयत चित्र का देखिए सबसे पहला हमारा डाटा क्या दिया है, पच्चीस से इकतीस दिया हुआ है, पच्चीस से इकतीस दिया हुआ है। तो हम लोग सबसे पहले पॉइंट कर लेते हैं, पॉइंट करते हैं तो चलिए पॉइंट करते हैं सबसे पहले। तो यहाँ पे देखिए हमारी स्टार्टिंग कहाँ से है, उन्नीस से स्टार्ट है। तो उन्नीस से स्टार्ट है तो हम इसको क्रैक दे देते हैं यहाँ पे एक बार, ये हमारा क्रैक दे देते हैं, ये एक क्रैक दे देंगे। और यहाँ हम क्या करते हैं, उन्नीस से स्टार्ट करते हैं, ये हमारा उन्नीस ले लेते हैं और ये हम अपना पच्चीस ले लेते हैं, ठीक है। ये हमारा उन्नीस हो जाएगा, ये हमारा पच्चीस हो जाएगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्या है, पच्चीस से इकतीस है, तो पच्चीस से ये इकतीस हो गया, ये हमारा पॉइंट इकतीस है। फिर ये हो गया हमारा सैंतीस, ये सैंतीस बना लेते हैं इसको सैंतीस। उसके बाद देखिए क्या है, तो फोर्टी थ्री है, फोर्टी थ्री लिख लेते हैं, फोर्टी थ्री। फिर उसके बाद क्या है, फोर्टी नाइन है, इसको भी फोर्टी नाइन लिख लेते हैं, फोर्टी नाइन। और यहाँ देखिए फिफ्टी फाइव है, तो ये हम इसको फिफ्टी फाइव लिख लेते हैं, ये फिफ्टी फाइव है। और इसको हम लिख लेते हैं सिक्सटी वन, ठीक है, हो गया हमारा, बन गया। उसके बाद देखिए हमें क्या करना है, मैं बता दूं। सबसे पहले आप इसको इंडिकेट कर दिया कि हमने दस, दस घर को, दस घर को छोड़ के हमने उन्नीस से स्टार्ट किया हुआ है और हमने टेन कॉलम को सिक्स कॉलम करके पकड़ा है। ओके, टेन कॉलम को हमने सिक्स कॉलम पकड़ा है, क्योंकि देखिए उन्नीस के बाद हमारा जो गैप है बीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छः घर का हमारा अंतर है, मतलब इसका जो लेंथ है, क्लास लेंथ है वो सिक्स है। तो आप लोग लिख लीजिएगा कि हमने जो छः हमारे एक्स एक्सिस पे जो छः कॉलम है उसको हमने आ, छः कॉलम सॉरी टेन कॉलम को हमने सिक्स कॉलम करके पकड़ा, सिक्स पॉइंट करके पकड़ा है। ओके, तब देखिए इलेवन, अब हमारा फ्रीक्वेंसी को भी हमें मार्क करना पड़ेगा। तो फ्रीक्वेंसी देखिए हमारा इस पर मार्क करना है। तो ये इसका क्या डाटा दिया है, सबसे मैक्सिमम कितना डाटा है इसमें, मैक्सिमम जो है हमारा तेरह है। तो हमारा पंद्रह तक भी करने से चलेगा, तो हम इसको नॉर्मली भी अगर लेते हैं तो चल जाएगा, लेकिन हमें थोड़ा सा बड़ा दिखना है तो हम क्या करते हैं, देखिए दो घर को लेके एक घर काउंट कर लेते हैं। तो ये दस को पाँच ले लेते हैं, ठीक है, ये बीस को दस ले लेंगे और ये हमारा तीस को पंद्रह ले लेते हैं। इतने में हमारा काम हो जाएगा। अब चलिए इसको हम हिस्टोग्राम ड्रॉ करते हैं। तो हिस्टोग्राम ड्रॉ करने के लिए क्या है, पहला डाटा में क्या दिया हुआ है, पहला जो डाटा है हमारा वो हमारा ज़ीरो दिया हुआ है। तो ज़ीरो दिया है तो ज़ीरो तो करने की ज़रूरत नहीं है। सेकंड वाला देखिए क्या है, पच्चीस से जो इकतीस दिया हुआ है वो हमारा दस दिया हुआ है, दस। तो ये हम लोग दस ले लेते हैं। तो दस हमारा तो ऑलरेडी दिया हुआ है, आसान है हमारा करना। तो ये हमारा देखिए दस, ये दस पॉइंट है, ये पॉइंट टेन है, ये हमारा पॉइंट जो है वो टेन है। तो हम क्या करते हैं, चलिए ड्रॉ कर लेते हैं, इसको मिला लेते हैं। यहाँ पे मिला लेंगे। हम फिर बता रहे हैं आपको कि लाइन कभी भी मिस, मिस मत करिएगा आप लोग। ओके, ये लाइन कभी भी मिस नहीं करना है आपको, लाइन में टच ही रहना है पूरा का पूरा लाइन आपका। फिर उसके बाद ये जो नेक्स्ट वाला पॉइंट है उसको भी हम मिलान कर लेते हैं। ये हमने मिलान कर लिया, ये हमारा पच्चीस से इकतीस वाला बन गया है हिस्टो। नेक्स्ट वाला पॉइंट क्या दिया है, इकतीस से सैंतीस दिया है, उसका कितना पॉइंट दिया, फ्रीक्वेंसी तेरह दिया हुआ है। तो तेरह कौन सा पॉइंट होगा, हमारा दो घर पकड़ के एक घर है। तो यहाँ पे देखिए तेरह यानी कि तीन पॉइंट बढ़ना यानी छः काउंट करेंगे हम। तो यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार पाँच और ये छः हो जाएगा हमारा। तो ये पॉइंट ये यहाँ, यहाँ पे आएगा। ओके, इस पॉइंट को हमको मिलाना है। तो चलिए इसको भी मिलान कर लेते हैं। ये हमने इसको भी ये मिलान कर लिया। अब ये साइड वाले को भी मिलान कर लेते हैं। फिर से मैं बोल रहा हूँ लाइन कभी भी मत मत मिस करिएगा, ठीक है। एकदम पतला, जितना पतला पेंसिल हो सके उतना पतला पेंसिल यूज़ करेंगे तो आपको मार्क्स अच्छा अच्छे मिलेंगे। जितने नीट क्लीन आप दिखाएंगे उतने ही ज़्यादा मार्क्स मिलते हैं। अब देखिए सैंतीस से पैंतालीस में क्या दिया है, सैंतीस से तिरालीस में, सॉरी फोर्टी थ्री में दिया हुआ है, यहाँ पे पाँच दिया है। तो पाँच हमारा ये है, देखिए ये ये इंडिकेट करना है तो हमें यहीं पे मिला देते हैं। पाँच में तो दिक्कत नहीं आनी है, ये हमारा ये पॉइंट है तो इसको हम मिला लिए, इसको भी मिला लेते ऊपर वाले को भी।
ये हमारा मिल गया। ओके, अब नेक्स्ट देखिए क्या है। नेक्स्ट पॉइंट जो है हमारा forty three to forty nine है, three forty three to forty nine जो है वो थ्री है। थ्री कहाँ पे आएगा हमारा, थ्री यानी कि दो दो घर काउंट करेंगे तो ये देखिए हमारा पाँच हो गया, ये हमारा छः हो गया, यानी कि ये हमारा थ्री है। तो इसको हम यहाँ पे मार्क कर देते हैं, हमें ये मार्क को मिलाना है तो हम इसको मिला लेते हैं। चलिए ये हमने इसको मिला लिया, ऊपर वाले को भी मिला लेते हैं, ये हम इसको भी मिला लिए। ओके, अब नेक्स्ट वाला देखिए फोर्टी नाइन टू फिफ्टी फाइव में क्या दिया है, एक दिया हुआ है, तो एक हमारा घर यानी कि दो दो काउंटिंग में एक है, तो ये हमारा एक और ये दो, ये हमारा एक पॉइंट है। तो हम इसको ऊपर वाले को सबसे पहले मिला लेते हैं, पतला सा रेखा है, हमको मिस नहीं करना है कभी भी। तो ये हमारा ये मिला लिया हमने, मिलान कर लिया, और ये साइड वाले को भी मिलान कर लेते हैं, ये हमने साइड वाले को भी मिलान कर लिया। अब देखिए हमारा तैयार हो गया। अब हम इसको क्या करना है, हमें पॉलीगॉन इसी पे भी बनाना है। तो आप हमें देखिए सबका मिड पॉइंट जो है वही हमारा मिलान होगा। तो यहाँ पे हमारा सबसे पहला जो पॉइंट है नाइनटीन पॉइंट टू फाइव, इसका मिड पॉइंट क्या है, ट्वेंटी टू है, twenty two comma zero, twenty two comma zero यानी कि ये इसका दोनों का मिड पॉइंट कहाँ आएगा, तो ये हमारा दोनों का मिड पॉइंट देखिए ये फिफ्थ बीच वाला जो है वो रेखा वो हमारा मिड पॉइंट होता है, इसमें ग्राफ में देखिए तो ये हमारा ट्वेंटी टू पॉइंट ज़ीरो है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट जो है twenty two, twenty eight point ten, तो ये देखिए इसका दोनों का बीच का पॉइंट और इसका ट्वेंटी एट पॉइंट टेन, तो ट्वेंटी एट ये हो गया हमारा, और टेन कौन सा है, ये टेन पे ही हमारा मिलान है, तो इसका जो मिडिल पॉइंट है तो ये एक पॉइंट हो गया। उसके बाद देखिए नेक्स्ट है थर्टी फोर पॉइंट थर्टीन, तो थर्टी फोर ये इसका बीच का हो गया, थर्टीन यानी कि हमने इसमें इसको थर्टी थर्टीन पे ही ड्रॉ किया है, तो ये हमारा एक मिडिल पॉइंट हो गया, ये हमारा एक मिड पॉइंट हो गया। उसका देखिए फोर्टी और फाइव है, तो फोर्टी हमारा ये हो गया इसका मिड पॉइंट, और फाइव पे ही हमने इसको ड्रॉ किया था तो यहाँ पे ये फाइव हो गया। नेक्स्ट क्या है फोर्टी सिक्स टू थ्री, तो फोर्टी सिक्स हमारा ये देखिए इसका मिड पॉइंट, और थ्री पे हमने इसको ड्रॉ किया था तो इसका मिड पॉइंट ले लेंगे, तो ये हमारा हो गया। नेक्स्ट है फोर फिफ्टी टू और वन, तो ये हमारा फिफ्टी टू है, ये मिडिल पॉइंट और इसका वन यानी कि इसका मिडिल पॉइंट हमने ले लिया, ये हमने वन पे ही ड्रॉ किया था। नेक्स्ट जो पॉइंट है फिफ्टी एट कॉमा ज़ीरो, तो फिफ्टी एट यानी कि इसका बीच का पॉइंट आएगा और ज़ीरो यानी कि एक्स एक्सिस पे ही आ जाएगा। अब हम क्या करते हैं, इसको मिलान कर लेते हैं, मिलाते हैं। चलिए मिलान करेंगे तो ये हमारा पॉलीगन बन जाएगा, बहुभुज। ये हमारा मिला दिए एक पॉइंट को, दूसरे पॉइंट को मिलाते हैं। जो पॉइंट आपने दिया है वो पॉइंट कभी भी मिस नहीं होना चाहिए। अगर पॉइंट मिस होगा तो जो ग्राफ का लाइन है वो मिस हो जाएगा, लाइन मिस होगा तो आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे। मैं फिर से आप लोग को बोल रहा हूँ, बड़ी सावधानी से करिएगा। इसमें नंबर उठाना बहुत ही आसान है, अगर आप थोड़ा सा ध्यान दे के अगर इसको करते हैं तो इसमें आप आराम से नंबर ले सकते हैं। तो नंबर लेने के लिए आपको थोड़ी सी मेहनत तो करनी पड़ेगी, ठीक है। अब इसको हम इसको भी मिला लेते हैं।
ओके, ये हमारा पॉलीगन भी बन गया। इसको आप ना, नाम भी दे सकते हैं, तो चलिए हम इसको नाम दे देते हैं A B C D E F और ये है जी। ये हमारा A B C D E F G जो है एक पॉलीगन है, आप लोग लिख लीजिएगा, बहुभुज है। देखिए हमने मार्क करना भूल गए हैं, तो यहाँ पे हमने लिखना भूल गए हैं, यहाँ पे नंबर ऑफ टीचर लिखिएगा। देखिए मैं पेन पेन से लिख देता हूँ। ये जो है आपका इंडिकेट क्या कर रहा है, नंबर ऑफ टीचर्स को हम लोग इंडिकेट कर रहे हैं इसको। और ये जो दूसरा साइड वाला है वो उम्र बता रहा है, जो उम्र है टीचर्स की उम्र वो हमें बताएंगे। तो ये हमारा एजेस हो जाएगा, एज। ओके, समझ गए। तो ये हमारा नाइन नंबर कंप्लीट हो चुका है। तो दस नंबर की ओर चलते हैं। तो दस नंबर क्वेश्चन में क्या दिया देखिए, I draw the frequency polygon for the following frequency distribution table. तो हमें क्या कर दिया है, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल दिया है, हमें पॉलीगन बनाना है। यहाँ पे फिर से पॉलीगन बनाना है। तो यहाँ पे हमारा जो डाटा दिया है वो उसमें हमें मिड पॉइंट निकालना पड़ेगा। तो इसलिए हमें क्या करते हैं, चलिए बोर्ड पे चलते हैं, बोर्ड में चलते हैं, पहले इसका फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल बना लेते हैं। देखिए दस नंबर में कैसे इसको टेबल में बनाएंगे। पहले तो हमारे पास जो जो डाटा दिया उसको हम एंट्री करेंगे। तो हमारा देखिए यहाँ पे क्लास, सबसे पहले तो क्लास रहेगा ही यहाँ पे, जिसको हिंदी में श्रेणी भी बोलते हैं, इसलिए हिंदी इंग्लिश दोनों लेके चल रहा हूँ कि हिंदी और इंग्लिश वाले दोनों को प्रॉब्लम ना हो। तो यहाँ पे देखिए हमारा क्लास दिया है और यहाँ पे फ्रिक्वेंसी दिया हुआ है। तो हमें एक मिड पॉइंट निकालना होगा, तो मिड पॉइंट के लिए हम जगह छोड़ देते हैं, यहाँ पे हम फ्रिक्वेंसी लिख लेते हैं, फ्रिक्वेंसी और एक पॉइंट लेना है क्योंकि हमें बहुभुज बनाना है। तो यहाँ पे हम पॉइंट एक लिखेंगे। पॉइंट कैसे करेंगे वो देखिए आगे। इसका हम एक डाट ये बना लिए हैं टेबल, आप लोग थोड़ा अच्छे से इसको ड्रॉ करिएगा टेबल को। तो यहाँ पे हमारे सबसे पहले क्या क्या दिया है, देखिए सेवेंटी फाइव टू एटी दिया है। दूसरा क्या है एटी टू एटी फाइव, तीसरा क्या है एटी फाइव टू नाइन्टी, चौथा है ninety to ninety, ninety two ninety five और नाइन्टी फाइव टू हंड्रेड और हंड्रेड टू एक सौ पाँच। ठीक है, अब हम क्या करने हैं, हमें बहुभुज बनाना है तो हमें एक ऊपर का भी पॉइंट लेना पड़ेगा क्योंकि जीरो रहेगा तो हमें मिलान करने में थोड़ा सा आसानी होगी। तो यहाँ पे अब देखिए हम क्या करते हैं, सेवेंटी फाइव टू एटी है तो एक और पॉइंट ले लेते हैं, सेवेंटी टू सेवेंटी फाइव हो जाएगा इसका पहला वाला पॉइंट। और नेक्स्ट वाला पॉइंट क्या हो जाएगा हमारा, एक सौ पाँच से एक सौ दस। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे हमारा मिड पॉइंट है, ये मिड पॉइंट निकालना है मध्यमान, और फ्रीक्वेंसी क्या क्या दिया है देखिए, फ्रीक्वेंसी तो सेवेंटी टू सेवेंटी फाइव का नहीं दिया तो सेवेंटी फाइव टू एटी का क्या दिया है बारह, ये दिया है अठारह, ये दिया है बाईस, ये है दस, एक दो तीन दस, नाइन्टी टू नाइन्टी फाइव नाइन्टी टू नाइन्टी फाइव नहीं है, ये नाइन्टी टू हंड्रेड है, ठीक है, ये नाइन्टी टू हंड्रेड है। ओके, तो ये नाइन्टी टू हंड्रेड का दस दिया है और इसका आठ है और इसका नहीं दिया तो ये ज़ीरो हो गया। अब देखिए हम इस सबका मिड पॉइंट निकालेंगे तो ये देखिए यहाँ पे हमारा कितना डिफरेंस है। एक्चुअली इसका बीच बीच का पॉइंट पकड़ते हैं तो सबको पता है इन दोनों का बीच अगर आप लोग ऐसे करिएगा तो ऐसे भी कर सकते हैं, डिवाइड बाई टू करेंगे इसका सेवेंटी टू पॉइंट फाइव ही आएगा। तो इसलिए हम दोनों का बीच का पॉइंट पकड़ रहे हैं तो यहाँ पे सेवेंटी टू पॉइंट फाइव आएगा, इसका आएगा सेवेंटी सेवन पॉइंट फाइव, इसका आएगा एटी टू पॉइंट फाइव, इसका आएगा एटी सेवन पॉइंट फाइव, इसका आएगा नाइन्टी फाइव, इसका आएगा वन ज़ीरो टू पॉइंट फाइव और यहाँ पे आएगा one zero seven point five. Clear है? आप लोग ऐसे भी कर सकते हैं मिड पॉइंट निकालने के लिए। बाकी हमने इसको जल्दी करने के लिए, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो जाए, आप लोग को तो समझ में है कि मिड पॉइंट कैसे निकालना है, तो उसमें ज़्यादा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पे अब देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, हमारा जो एक्स एक्सिस को, एक्स एक्सिस में इस पॉइंट मिड पॉइंट को मान लेते हैं, तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा seventy two point five comma zero, next हो जाएगा आपका seventy seven point five comma twelve, next हो जाएगा eighty two point five comma eighteen, उसके बाद नेक्स्ट हो जाएगा eighty seven point five comma twenty two, उसके बाद होगा नाइन्टी फाइव कॉमा टेन, उसके बाद होगा one zero two point five comma eight और लास्ट पॉइंट एक सौ सात पॉइंट पाँच कॉमा शून्य। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, इसको ग्राफ पेपर पर ड्रॉ करते हैं। तो चलिए ग्राफ पेपर में चलते हैं। अब आप लोग देखिए टेबल जो हमने बनाया है अभी, उसको आप क्या करिएगा कि अपने सामने रखिएगा। अगर सामने नहीं रखेंगे तो आप लोगों को समझ में नहीं आएगा, इसलिए आप लोग उसको सबसे पहले सामने रख लीजिए। तो चलिए इसके लिए हमें सबसे पहले क्या करना होगा, एक्स और वाई एक्सिस ड्रॉ कर लेते हैं। तो सबसे पहले दस नंबर मार, दस नंबर क्वेश्चन लिख लेते हैं, दस नंबर लिख लेते हैं। देखिए अब ये दस नंबर में हमने जो दिया है उसको सबसे पहले एक्स और वाई एक्सिस को ड्रॉ करते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए, फिर से मैं आपको बोल रहा हूँ, दोबारा रिपीट कर रहा हूँ क्योंकि लाइन खींचते समय कुछ बोलने की तो ज़रूरत है नहीं, लेकिन फिर भी मैं आपको इंडिकेट कर रहा हूँ। करना क्या है आपको, यहाँ पे पक्का जो लाइन है ग्राफ का उसको कभी भी मिस मत करिएगा, मैं फिर से बोल रहा हूँ। और जितना शार्प पेंसिल रखना है उतना शार्प अगर रखेंगे तो आपके जो मार्क्स हैं फुल मार्क्स मिल जाएंगे एग्ज़ाम्स में। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ फिर से कि आप लोग को जो भी करना है वो आप एकदम जितना शार्प पेंसिल लेके करेंगे उतना ही अच्छा होगा आपके लिए। ये हमारा एक्स एक्सिस है, सॉरी डैश दे दिया मैं, गलती कर दिया। ये हमारा एक्स एक्सिस है, ये हमारा वाई एक्सिस है, ये हमारा वाई डैश है और ये हमारा एक्स डैश है। ठीक है, ये हमारा बीच का ओरिजिन हो जाएगा। तो हमने जो पॉइंट निकाला था उसको हम पॉइंटिंग पहले कर लेते हैं। तो सबसे पहले क्या पॉइंट करेंगे, देखिए हमारा सबसे पहला पॉइंट क्या था, सेवेंटी टू पॉइंट फाइव था, सेवेंटी टू पॉइंट फाइव था। तो हम क्या करते हैं, यहाँ सेवेंटी से स्टार्ट करेंगे, अगर हम सेवेंटी सेवेंटी फाइव लेंगे, कहाँ तक हमारा लास्ट है, तो हमारा एक सौ दस है, तो एक सौ दस है लास्ट। तो यहाँ पे देखिए सेवेंटी, सेवेंटी फाइव, एटी, ठीक है, eighty five, ninety, ninety five, hundred और हंड्रेड फाइव और एक सौ दस, यहाँ तक हमारा आ जा रहा है। तो हम इसको थोड़ा और बढ़ाना चाहिए था, लेकिन चलिए यहाँ पे आप लोग थोड़ा और लंबा कर लेना, यहाँ तक कर लेना। चलिए मैं ही कर ही लेता हूँ। इस लाइन को आप लोग यहाँ तक बढ़ा लेना, ठीक है। हमें लाइन दिख रहा है इसलिए मैं इसको लाइन नहीं खींच रहा हूँ, लाइन खींचूंगा तो मोटा हो जाएगा, इसलिए तब हम इसको इंडिकेट कर लेते हैं। तो इसको सबसे पहले क्रैक दे देंगे, ये हमारा क्रैक हो गया। तो हम इसको सेवेंटी से स्टार्ट करते हैं, तो ये हमारा सेवेंटी हो गया, ये हमारा सेवेंटी फाइव हो गया, ये हमारा एटी हो गया, ये हमारा एटी फाइव, ये हमारा नाइन्टी, नाइन्टी फाइव, हंड्रेड, एक सौ पाँच और ये एक सौ दस हो गया। ओके, ये हमारा कंप्लीट हो गया। अब ये हमारा क्या चीज़ है, कौन क्या चीज़ का डाटा है ये दिखा रहे हैं हम लोग। ये क्लास का हम डाटा दिखा रहे हैं, तो यहाँ पे हम लिख लेंगे क्लास। क्लास ये हमारा इस तरफ के तरफ जा रहा है, और जो इस साइड वाला है वो हमारा फ्रिक्वेंसी है, ये हमारा फ्रिक्वेंसी है, ठीक है। और देखिए हमें अब वाई एक्सिस पे भी हम लोग मार्क कर लेते हैं पॉइंट। तो इसका देखिए हमारा क्या पॉइंटिंग है, यहाँ पे हाईएस्ट कितना मार्क दिया हुआ है, हमारा बाईस दिया हुआ है। तो हमारा बाईस दिया है, तो हम इसको पाँच पाँच का मार्किंग कर लेंगे। पाँच पाँच यानी हम क्या करते हैं, चलिए हम क्या करते हैं, दो दो को लेके एक एक काउंट कर लेते हैं। तो ये दो दो यानी कि ये हमारा पाँच है, इसको हम पाँच ले लेते हैं। इसको हम क्या करते हैं, दस ले लेते हैं, इसको हम पंद्रह ले लेते हैं, और इसको हम बीस ले लेते हैं, और इसको पच्चीस ले लेते हैं, ठीक है। तो ये हमारा मार्क हो गया। अब नेक्स्ट क्या करना है हमें, अब हम इसको पॉइंट को पॉइंट आउट कर लेते हैं, पॉइंटिंग कर लेते हैं अपने ग्राफ पे। तो सबसे पहला पॉइंट क्या था, seventy two point five comma zero. Seventy two point five कौन सा होगा, देखिए इन दोनों का बीच का पॉइंट हमने मिड पॉइंट लिया था, तो इन दोनों का बीच का पॉइंट यानी कि ये होगा हमारा, तो ये हमारा ज़ीरो हो गया एक पॉइंट, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या होगा, seventy seven point five comma twelve. Seventy seven point five यानी कि इसका मिडिल पॉइंट होगा जो ये सेवेंटी सेवन पॉइंट फाइव है, और हमारा बारह, बारह यानी कि ये दस हो गया, दस बारह यानी कि चार घर काउंट करना पड़ेगा, तो एक दो तीन चार, ये हमारा बारह घर हो गया, बारह हो गया। तो ये जो जहाँ पे ग्राफ का पेपर काट रहा है वहीं पे हम लोग इसको एक पॉइंट करके उसको मार्क कर देते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है एटी टू पॉइंट फाइव और कॉमा एटीन। एटी टू पॉइंट फाइव यानी कि इसका मिडिल पॉइंट, और एटीन यानी कि आप लोग देख रहे हैं एटीन यानी कि ये हमारा पंद्रह हो गया, पंद्रह, ये हमारा यहाँ से हमें क्या करना होगा, एटीन यानी कि पाँच चार नौ यानी कि आठ घर हमें काउंट करना होगा। तो यहाँ पे यहाँ देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ये जो पॉइंट है ये हमारा मार्क करना है और ये मार्क कर दिया हमने। नेक्स्ट जो पॉइंट है हमारा eighty seven point five comma twenty two है, तो ये जो हमारा हो गया देखिए एटी सेवन पॉइंट फाइव यानी कि इन दोनों के बीच का पॉइंट है, इन दोनों के बीच का पॉइंट और ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू यानी कि हमारा ये जो है यहाँ पे दो घर काउंट करेंगे तो ये हमारा ट्वेंटी टू हो जाएगा, ये हमारा ट्वेंटी हो गया, तो यहाँ पर एक और दो ये जो है हमारा ट्वेंटी टू हो गया। ओके, नेक्स्ट पॉइंट जो है ninety five comma ten, ninety five यानी कि ये नाइन्टी फाइव हो गया, कॉमा टेन, टेन यानी कि हमारा ये पॉइंट जो है टेन है, ये हो गया। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा one zero two point five comma eight, तो ये हमारा वन ज़ीरो टू यानी कि इन दोनों के बीच का पॉइंट है, एट यानी कि ये हमारा पाँच हो गया, तो यहाँ पे ये छः, ये सात और ये आठ हो गया। ठीक है, ये देखिए जैसे ये पाँच, ये हमारा छः, ये हमारा सात और ये आठ हो गया। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है one zero seven comma zero यानी कि इन दोनों का बीच का पॉइंट है, यहाँ पे ये हमारा पॉइंटिंग हो जाएगा क्योंकि वाई ज़ीरो है। तो ये हमारा अब इसको क्या करते हैं, मिला लेते हैं। अब स्केल से मिला लेंगे, पॉइंट कभी भी मिस नहीं होना चाहिए, जो हम आपने पॉइंट दिया है वो पॉइंट को काटना चाहिए, जो हमारी लाइन है टच करना चाहिए। तो जितना अगर शार्प रहेगा पेंसिल तो आराम से टच हो जाता है। फिर देखिए ये सारे पॉइंट को टच करते हैं, जो जो जैसे जैसे आया है वैसे वैसे हमें बनाना है। तो ये हमारा एक ये बन गया। उसके बाद ये देखिए यहाँ पे भी हम मार्क कर लेते हैं, ये अपने मार्क कर लिया। फिर उसके बाद ये इसको भी मार्क करते हैं। देखिए पॉइंट नहीं मिस होना चाहिए, मैं फिर से आप लोग को बोल रहा हूँ, ये जो पॉइंट है कभी भी मिस नहीं करिएगा आप लोग। ये जो है ये फिर से पॉइंट कर लिए और ये जो है इसको लास्ट वाले को भी मिलान कर लेते हैं। ये हमारा मिलान हो गया। अब हम इसको नाम दे देते हैं, क्या देंगे, A B C D E F और जी। आप लोग लिख लीजिएगा A B C D E F G जो है वो एक पॉलीगॉन है। हिंदी वाले लिख लीजिएगा बहुभुज है। बाकी तो आप लोगों को पता ही है कि हमने के दो घर लेके एक घर काउंट किया है, तो ये भी आपको लिखना होगा। उसके बाद यहाँ पे हमने यहाँ पे भी दो घर लेके एक घर काउंट किया है, यहाँ पे भी आप लोग लिख लेना। उसके बाद हमारा कंप्लीट हो चुका है दस नंबर। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, I draw the frequency polygon for the following frequency distribution. इसमें भी हमें फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल बनाना होगा। तो चलिए हम लोग बोर्ड पे चलते हैं, जो डाटा दिया उसे हम लोग फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल पहले बना लेते हैं। ग्यारह नंबर का हम लोग टेबल कैसे बनाएंगे, देखिए ग्यारह नंबर। तो यहाँ पे हमें क्या, इसको भी पॉलीगॉन बनाना है, तो हमारा सबसे पहले डाटा क्या क्या दिया वो ले लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी हमारा सेम क्या किया था, यहाँ पे जो दिया हुआ है श्रेणी दिया है, क्लास दिया है, उसमें क्या है टेन, टेन के बाद इलेवन में पहुंच गया, eleven point eleven to eleven to twenty हो गया, यानी कि हमारा बीच का एक गैप है, वो हमें क्या करना है, क्लास बाउंड्री निकालना होगा। सबसे पहले क्लास बाउंड्री निकालेंगे तभी तो जाके हम मिड पॉइंट निकाल पाएंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हमको, आपको पता है, तो यहाँ पे हमारा जो दिया है सबसे पहले डाटा लिख लेते हैं हम, क्या क्या डाटा दिया है। तो यहाँ पे क्लास और क्लास बाउंड्री हमें निकालना पड़ेगा, बाउंड्री यानी कि जिसको सीमांत बोलते हैं। मिड मिड वैल्यू निकाल लेंगे, मिड वैल्यू हमें अंकित करना पड़ेगा ग्राफ पे, और ये फ्रीक्वेंसी दिया हुआ है वही लिख लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमें देखिए इसको निकालना है। अब हम क्या करते हैं, देखिए पॉलीगॉन बनाने के लिए हमें एक पॉइंट की ज़रूरत है, इसलिए हमें मिड वैल्यू निकालना पड़ेगा। मिड वैल्यू के लिए हम क्या करेंगे, जो डाटा दिया है पहले उसको लिख लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा डाटा दिया है एक से दस दिया है, एक से दस, फिर दिया है ग्यारह से बीस, फिर दिया है इक्कीस से तीस, फिर इकतीस से चालीस और इकतालीस से पचास दिया हुआ है, ठीक है। अब हम इसको क्या करेंगे, आपको पता है कैसे निकालना है इसको, क्योंकि मैं बहुत बार बता चुका हूँ। तो इन देखिए इन दोनों में डिफरेंस क्या है, डिफरेंस है one, one by two, ten, eleven minus ten is equal to one, one divide by two is equal to zero point five, दोनों में डिफरेंस है जीरो पॉइंट फाइव। तो दोनों का एक मिड, मिडिल पॉइंट ले लेते हैं, एक मेरे हिसाब से बोला जाए तो। और यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव हो रहा है, तो जीरो पॉइंट फाइव क्या है, इसमें माइनस करना है और इसमें ऐड करना है। तो इसमें माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा पॉइंट जीरो पॉइंट फाइव हो जाएगा, और यहाँ पे हो जाएगा टेन पॉइंट फाइव। नेक्स्ट पॉइंट क्या हो जाएगा हमारा टेन पॉइंट फाइव, और ये हो जाएगा ट्वेंटी पॉइंट फाइव, ये हो जाएगा हमारा twenty point five to thirty point five, ये हो जाएगा thirty point five to forty point five, ये हो जाएगा forty point five to fifty point five. अब मिड मिड वैल्यू क्या हो जाएगा देखिए, यहाँ देखिए इन दोनों का मिड पॉइंट क्या हो जाएगा हमारा zero point zero five plus ten point five को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे हमारा देखिए इलेवन बाई टू यानी कि फिफ्टीन पॉइंट फाइव, यहाँ पे होगा फिफ्टीन पॉइंट फाइव। उसके बाद देखिए फिफ्टीन पॉइंट फाइव बोल रहा हूँ, यहाँ पे हमारा इलेवन पॉइंट यानी कि फाइव पॉइंट फाइव होगा। यहाँ पे देखिए नेक्स्ट वाला है ten point five plus twenty point five यानी कि यहाँ पे हो गया ज़ीरो वन थ्री, ये हो गया। तो यहाँ पे हमारा होगा फिफ्टीन पॉइंट फाइव। उसी तरह से देखिए यहाँ पे हमारा पाँच पाँच एक्स्ट्रा है, तो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव, यहाँ पे हो जाएगा थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, यहाँ पे हो जाएगा फोर्टी फाइव पॉइंट फाइव। फ्रीक्वेंसी सबका क्या दिया हुआ है देखिए, इसका आठ दिया हुआ है, यहाँ पे तीन दिया है, यहाँ पे छः दिया है, यहाँ पे बारह दिया है और यहाँ पे चार दिया है। करना है। लेकिन मैंने एक पॉइंट मिस कर दिया था, जो कि मैं उस टाइम जिक्र भी कर रहा था कि ऊपर में अगर हम कुछ फ्रीक्वेंसी, जब हमें एक पॉलीगॉन बनाना है तो पॉलीगॉन बनाने के लिए क्या होता है कि हमें एक एक्स एक्सिस या एक्स एक्सिस से मुझे मिलान करना होगा, जिसके लिए हमें एक ज़ीरो पॉइंट पकड़ना पड़ेगा। तो इसलिए हम इसके आगे का एक पॉइंट ले लेंगे। तो ये देखिए हमारा दस का गैप है, तो ये यहाँ पे हमारा देखिए <clears throat> क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक माइनस ग्यारह से ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। अब ये देखिए इन दोनों के बीच में कितने का गैप है, हमारा दस का गैप है। तो ये वाला पॉइंट तो आपको पता है कि क्या होगा, ज़ीरो पॉइंट फाइव होगा। तो इधर इधर का क्या हो जाएगा, तो minus ten point five, minus ten point five से करेंगे तो ये हमारा भी दस का माइनस में गैप हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा ये कितना हो जाएगा, फाइव पॉइंट फाइव हो जाएगा और ये हमारा ज़ीरो हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी दिया नहीं है। और ये अब उसी तरह से लास्ट वाला भी एक ले लेते हैं, तो यहाँ पे हमारा फिफ्टी वन टू सिक्सटी हो जाएगा और ये हमारा होगा फिफ्टी फाइव पॉइंट फाइव से सिक्सटी पॉइंट फाइव, ये हो जाएगा आपका fifty five point five mid point और ये हमारा एक फ्रीक्वेंसी ज़ीरो हो जाएगा। अब इसका पॉइंट जो हम लोग मार्क करेंगे वो क्या होगा, देखिए हम मिड वैल्यू को एक्स एक्सिस में शो करते हैं, तो इसको हम five point five comma zero करेंगे, यहाँ पे five point five comma eight, यहाँ पे हो जाएगा fifteen point five comma three, ये हो जाएगा twenty five point five comma six, ये होगा thirty five point five comma twelve, forty five point five comma चार, fifty five point five comma zero, ठीक है। तो अब इसको हम क्या करते हैं, अब चलिए इसको पॉइंट करते हैं। अब आप ग्राफ पेपर पे पॉइंट कर लेते हैं। आ, हमने फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल बना लिया है, तो आप उसको सामने में रख लीजिएगा। सामने में रख लीजिएगा तो हमें सबसे पहले क्या करना होगा, उसके लिए एक्स और वाई एक्सिस को ड्रॉ करना है। तो हम सबसे पहले यहाँ नंबर लिख लेते हैं, ग्यारह नंबर। उसके लिए हम एक्स और वाई एक्सिस ड्रॉ करते हैं। तो चलिए एक्स और वाई एक्सिस को पहले ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये हमारा एक्स एक्सिस को ड्रॉ करते हैं, सब, सबसे पहले वाई एक्सिस ड्रॉ करेंगे। ये हमारा वाई एक्सिस हो गया, ओके। इसको हम वाई दे देते हैं और ये हमारा वाई डैश हो गया। अब देखिए हम लोग ये हमारा यहाँ पे एक्स, एक्स एक्सिस ड्रॉ कर लेते हैं। लाइन कभी मत मिस करिएगा अगर आपको पूरे मार्क्स चाहिए तो।
ये हमारा एक्स एक्सिस हो गया, ठीक है, ये एक्स है और ये हमारा एक्स डैश हो गया, ये हमारा ओरिजिन हो गया, ठीक है। तो हमने जो डाटा निकाला है उसमें देखिए क्या क्या डाटा दिया हुआ है। सबसे पहले तो हमें मार्क करना पड़ेगा, पॉइंट मार्क कर लेते हैं, उसके बाद हम डाटा को पुट करेंगे। तो सबसे पहले ये जो हमारा दिया हुआ है ग्यारह नंबर में, ये हमारा जो है ये क्लास है, ये क्लास दिया हुआ है, हमारा क्लास है, और ये जो है फ्रिक्वेंसी हो जाएगा, तो इसको भी हम फ्रिक्वेंसी लिख लेते हैं, ठीक है। आप लोग कॉपी घुमा के लिखिएगा तो इससे क्या होगा कि आपका जो मैं, मेरा टेढ़ा लिखा जा रहा है वो आपका टेढ़ा नहीं, एकदम प्योर पूरा सीधा दिखेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हमने माइनस जो हमने लिया था पॉइंट जो है हमारा वो minus ten point five to minus minus ten point five से जीरो पॉइंट फाइव पॉइंटिंग दिया हुआ है। तो माइनस टेन पॉइंट फाइव से जीरो दिया, जीरो पॉइंट फाइव दिया है, तो माइनस टेन पॉइंट फाइव हमारा कौन सा होगा, पहले तो पॉइंट कर लेते हैं। तो हम क्या करते हैं देखिए दस दस का ही पॉइंट ले लेते हैं, ये हमारा दस का है तो दस ही को ले लेते हैं। ये हमारा जो दस है उसको हम क्या करते हैं टेन पॉइंट फाइव मान लेते हैं। चलिए ये जो हमारा टेन पॉइंट फाइव ही मान लेते हैं, तो क्या होगा देखिए अगर हम इसको टेन पॉइंट फाइव मानते हैं तो ये जो वन है ज़ीरो के बाद वन होगा वो हमारा ज़ीरो पॉइंट फाइव हो जाएगा, लेकिन इससे क्या होगा कि हमारा प्रॉब्लम हो जाएगा। तो इसलिए क्या करते हैं तो फाइव पॉइंट फाइव से मानना शुरू करते हैं। तो ये हमारा सबसे पहले क्या करेंगे फाइव पॉइंट फाइव मान लेते हैं। सबसे पहले ये फाइव पॉइंट फाइव मान लेते हैं। चलिए पाँच को हम क्या करेंगे पाँच पॉइंट पाँच मान लेते हैं, तो पाँच पॉइंट पाँच ये जीरो हो जाएगा, तो ये भी ये हमारा भी फाइव पॉइंट फाइव हो जाएगा, ओके, माइनस में। अब देखिए इसको क्या होगा, यहाँ पे माइनस फाइव पॉइंट फाइव हो गया और उससे ज़्यादा हमें आगे की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी क्योंकि हमारा जो पॉइंटिंग है माइनस फाइव पॉइंट फाइव से ही है। ऐसे यहाँ पे अगर हम लिखा आप लिखना चाहें तो यहाँ पे माइनस टेन पॉइंट फाइव भी लिख सकते हैं। ये जो नेक्स्ट वाला पॉइंट है तो हमारा पाँच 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 का जा रहा है, तो यहाँ पे यानी कि दस कॉलम को हमने फाइव पॉइंट फाइव माना है। तो यहाँ पे अब हम क्या करेंगे देखिए नेक्स्ट जो पॉइंट है हमारा वो ये टेन पॉइंट फाइव हो जाएगा, ये हमारा फिफ्टीन पॉइंट फाइव हो जाएगा, ये टेन पॉइंट फाइव, ये हमारा फिफ्टीन पॉइंट फाइव, ये हमारा ट्वेंटी पॉइंट फाइव, ये हमारा ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव, ये हमारा थर्टी पॉइंट फाइव, ये हमारा thirty, thirty five point five, forty point five, forty five point five, ये हमारा fifty point five, fifty five point five, sorry हमें सिक्सटी पॉइंट फाइव तक का लेना था पॉइंट। तो हम लोग क्या करते हैं इसको और थोड़ा आगे बढ़ाना होगा।
ये हमारा 55.5 और ये हमारा 60.5, ये जो है एक्स एक्सिस है। इसको लाइन को आप लोग सही से मिला लेना, ठीक है, पूरा थोड़ा लंबा रख लेना। अब देखिए हमें वाई एक्सिस का भी पॉइंटिंग कर लेते हैं। तो वाई एक्सिस का देखिए सबसे बड़ा जो पॉइंट है वो क्या है हमारा, सबसे बड़ा पॉइंट जो है वो हमारा 12 है। तो हम इसको पाँच पाँच का पॉइंटिंग कर लेते हैं, यानी कि दो घर को हम एक घर काउंट कर लेते हैं। तो ये हमारा पाँच हो गया, ये हमारा दस हो गया, ये हमारा पंद्रह हो गया, ठीक है। तो हमारा हाईएस्ट क्या था, ट्वेल्व था, तो हमारा पंद्रह तक करने से ही काम हो जाएगा, ठीक। तो चलिए पॉइंट कर लेते हैं। पॉइंटिंग में क्या है, सबसे पहला point minus five point five comma zero, minus five point five comma zero यानी कि ये पॉइंट यहाँ पे मिलता है, तो हम इसको पॉइंट कर लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है फाइव पॉइंट फाइव और एट है, तो ये हमारा फाइव पॉइंट फाइव हो गया, ये हमारा पाँच हो गया। दो घर लेके हमने काउंट किया तो यानी कि हमारा ये यहाँ पे बनेगा, ये हमारा एट हो गया। ओके, नेक्स्ट जो है one point five, fifteen point five comma sorry ten point five comma three दिया है, टेन पॉइंट फाइव नहीं फिफ्टीन पॉइंट फाइव कॉमा थ्री है, fifteen point point five comma three, fifteen point five comma three यानी कि कहाँ पे आएगा, देखिए फिफ्टीन पॉइंट फाइव ये है हमारा, थ्री यानी कि दो दो घर काउंट करेंगे तो हमारा सिक्स पे आएगा, तो ये हमारा ये पॉइंट जो है वो, वो हमारा फिफ्टीन पॉइंट फाइव कॉमा थ्री हो गया। नेक्स्ट twenty five point five comma six, twenty five point five comma six यानी कि ये हमारा पाँच हो गया, छः यानी कि दो घर काउंट करना होगा, तो ये दो घर हमने काउंट किया और इसको मार्क कर लिया। नेक्स्ट है thirty five point five comma twelve, thirty five point five comma twelve यानी कि बारह यानी कि हमारा ये दस हो गया, तो यहाँ से चार घर काउंट करेंगे तो ये यहाँ पे आ जाएगा, तो ये हमारा ये पॉइंट जो है वो हो गया। Forty five point five comma four है, फोर्टी फाइव पॉइंट फाइव ये हो गया हमारा, फोर यानी कि ये हमारा फाइव है, तो यहाँ से हम दो घर नीचे आ जाएंगे तो ये हमारा फाइव हो जाएगा, तो ये हमारा फोर हो गया। देखिए काउंट कर लेते हैं फिर भी, एक, ये दो, तीन और ये चार, ठीक है। नेक्स्ट जो है fifty five point five comma zero, तो ये फिफ्टी फाइव पॉइंट फाइव हो गया, ज़ीरो यानी कि हमारा यहाँ पे ये ज़ीरो आ जाएगा। ओके, अब हम क्या करते हैं, इसको मिलान कर लेते हैं, मिला लेंगे तो मिला लेते हैं। तो देखिए हमारा जो माइनस वाला है इस साइड में आएगा सबसे पहले, पहला पॉइंट। चलिए इसको मिला लेते हैं। उसके बाद कौन सा पॉइंट है, ये पॉइंट है।
कभी भी पॉइंट मिस नहीं होना चाहिए आपका, मैं फिर से बोल रहा हूँ आपको, पॉइंट मिस हो जाएगा तो आपको एक मार्क्स भी नहीं मिलेंगे। थोड़ा सा दयालु टीचर होगा तो एक नंबर दे देगा आपको, बाकी दस में से एक मा-, एक मार्क्स कोई मायने नहीं रखते हैं। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि आप लोग पॉइंट कभी भी मिस मत करना और ना ही ग्राफ का मार्क को मिस करना। ओके, इसमें तो ग्राफ का मार्क का कोई मीनिंग नहीं है, यहाँ पे सिर्फ पॉइंट का ही मीनिंग है। आप पॉइंट अगर मिस कर देंगे तो आपको कोई भी नंबर नहीं मिलेंगे। लास्ट पॉइंट है ये। और ये जो पॉइंट है आप ज़्यादा बड़ा भी नहीं देना, सिर्फ आपको देखने के लिए है वो पॉइंट, कि आपको पॉइंट का पता चले, इसीलिए आपने उसको पॉइंट दिया हुआ है। अब हम इसको हम नंबर लिख लेते हैं, यहाँ पे नंबर लिख लेंगे, ए, मार्क कर लेंगे A B C D E F और जी, यहाँ पे लिख लीजिएगा आप लोग A B C D E F G जो है रिप्रेजेंट द फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन, ठीक है। ये एक बहुभुज आवृत्ति है। ये हमारा ग्यारह नंबर क्वेश्चन समाप्त हो चुका है। तो आज के लिए बस इतना ही रहने देते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं इसके बाद का पार्ट बताऊंगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें, और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दीजिएगा जिनसे उनको भी थोड़ा सा फ़ायदा हो जाएगा। अगर आपको इसकी पीडीएफ की ज़रूरत है तो आप लोग हमारा Telegram को ज्वाइन करिए, Telegram पे हम लोग इसका पीडीएफ प्रोवाइड करेंगे। तो चलिए चलते हैं और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।